देखे अगर आप भी उन्हीं लोगों में से एक हो जो कितना भी खाले कुछ भी कर ले लेकिन आपका वजन नहीं बढ़ता है यनकि आप एक हार्ड गेनर हो तो ये वीडियो स्थरीप आपके लिए है अगर आपकी वजन नहीं बढ़ती है आप हर वक्त थका थका महसूस करते हो और सबसे अच्छी बात की बहुत कम पैसे में आप इन पांचो स्टेप को फॉलो कर लोगे और एक महीने के अंदर ही आपको रिचर्ड दिख जाएगी तो हर एक स्टेप इंपोर्टेंट है अगर आप किसी भी स्टेप को मिस करते हो तो आपके लिए वजन बढ़ाना क्यालोरी मिल जाता है जितना आप दो टाइम के खाने से भी नहीं पूरा कर सकते तो अभी मैं आपको एक सेक का रेसिपी बताता हूं जिसे आपके वल एक महीने पी कर देख लो आपका जो वजन है छे से साथ कीजिए ना बढ़ जाए तो बताना लेकिन आगे के स्टेप को isma भी फोलो करना पड़ेगा सबसे पहले आपको लेना है 20 जोकि प्रोटिन से भरपूर इसके बाद आपको लेना है दो बनाना यानि कि दो के बाद आपको लेना है एक मच पीनट बठर आपको इसा भी बढ़िया कंपनी का पीनट बठर ले सकते हो और फिर इसमें आपको मिलाना है एक गिलास दूद अगर आपको दूद नहीं पचता है तो आप पानी भी मिला सकते हो फिर इसे आप अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लें और आपका वेड़ पर एक दिन आप रेश रख सकते हो जिस दिन आपका बॉड़ी रिकवर हो आपने से बहुत से लोगों के मन में यह आता है कि ना तो हमारा मसल से जादा है ना हमारे बॉड़ी में फैट है तो क्या हम वयाम करते हैं तो हमारे लिए ठीक होगा विल्कुल ठीक होगा देखे वयाम क्या करता है कि आपके बलड सर्कुलेशन को इंप्रूब करता है जिससे आपका जो इंटर्नल ऑर्गन है वो ठीक तरीके से काम कर पाता है आप जो कुछ भी खाते हो वो आपके सरीर में लगती है साथी साथ जब आप वरकाउट करते हो तो आपके मसल्स पे प्रेसर च्छोटी च्छोटी दरारे आजाते हैं मैक्रो टियर्स कहते हैं और यहीं दरारे जब हम लोग खाना खाते हैं तो भरती है जिसके चलते हमारे जो मसल्स जितना था वो पहले की मुकाबले थोड़ा सा बढ़ जाता है और जब यही प्रोसेस लंबे समय तक चलती रहती है तो हमारा वजन बढ़ने लगता है हमारा मसल सा बढ़ने लगता है हमारा बॉड़ी बढ़ने लगता है तो वर्काउट तो करना important है अगर आपको तेजी से वजन बढ़ना है तो step number 3 ब्रहमचरी का पालन करें अगर आपको तेजी से वजन बढ़ना है तो ब्रहमचरी अनिवायर है अगर आप अच्छे चीजों को खा रहे हैं वयाम भी कर रहे हो लेकिन आप परहमचेरे का पालन नहीं कर रहे हो ना, तो सब व्यर्थ है, किसी का कोई फायदा नहीं होने वाला, गलत चीजों को करके केवल आप अपने बॉडी को अंदर से खोकला बना रहे हो, गलत चीजों को देखकर केवल आप अपने ब्रेन को खोकला बना रहे हो, साथ की बॉड़ी का एक हार्मन जिसे टेस्ट्रोस्ट्रोन करते हैं और टेस्ट्रोस्ट्रोन ही वह हार्मन है जो कि एक मर्द को मर्द बनाता है उसके बॉड़ी को बनाता है उसको इस्ट्रक्चर देता है उसको एक भारी अवाज देता है ताकि वह एक मर्द लग सके और जब क्राइब तक टेस्ट्ट्रों क्रें दीरे-दीरे करें डाउन चला जाता है यहांता कि क्रिसर्च यह कहती है के 2030 तक की अभी के जो यूत है उसका इता दाउन चला जाएगा तक 2030 तक जो नपुन सकता की संख्य है वो कई गुना जादा बढ़ जाएगी तो मर्द बनो, अपने सरीर को मजबूत बनाओ अपने आपको मांसिक और सारिक दोनों रूप से मजबूत बनाओ स्टेप नबर फोर, गहरी नींद लो देखे, आप सब अच्छा कर रहे हो अच्छे चीजों को खा रहे हो अच्छे से वर्काउट कर रहे हो अगर आपका नीद पूरा नहीं हो रहा है आप गहरी नीद नहीं ले रहे हो तो आपका वजन बहुत slow बढ़ेगा बहुत धीरे धीरे बढ़े क्यूंकि जब हम लोग गहरी नीद में होते हैं अपने सब चीजों को पूरी तरीके से खोखला कर लोगे अपने सब चीजों से बाहर निकलो और समय से शोव और सुर्य उदय से पहले उढ़ जाओ आपको अपने संरीर में एक अलग ही उठा का एहसास होगा स्टेप नबर फाइब पाचन तंद्र को ॥बनाओ देखे जब भी वजन बढ़ाने की बात आती है तो हम लोग क्या सोचते हैं कि क्या खाएंगे क्या जादा से जादा खाएंगे लेकिन हम लोग को पहले ये सोचना चाहिए कि खाना नहीं है मलकि उस खाने को पचाना भी है क्योंकि जो चीजे पचती है वो ही जाके हमारे सरीर में लगती है बाकी तो मल के रूप में सरीर से बाहर चली जाती है अगर आप बहुत चीजों को एक ही बार खाना इस्टार्ट कर दोगे न तो आपके आतों में जाकर सड़ेगी जिसे गंदी बदबु आएगी कब जी गैस अपचन जैसे समस्या होगी और वो गंदी चीजों से आपको कभी भी पोसक तत्व नहीं मिल सकती तो अपने पाचन तंतर को स्ट्रॉंग बनाओ खाना नहीं बचाना जरूरी है पाचन तंतर को स्ट्रॉंग बनाने के लिए कुछ नियम याद रखो जो कि हमेशा आपको करना है पहला कि खाते वक्त पानी मत पी हो दूसरा कि भोजन को अच्छे तरीके से चबा कर खाओ ताकि उसमें आपका सलाइवा आपका लार ठीक तरीके से मिल जाए और वो आपके आपों में जाकर आपके पेट में जाकर अच्छे तरीके से तूटे और उसका कनकन आपके सरीर में लगे और तीसरा खाने में एक चीज ऐसा जरूर खाएं जिसमें फाइबर हो और फाइबर किसमें होता है हरी सबजियों में फल में या फिर आप सलाद बना कर खा सकते हो यह आपके आतों से मल को मलद्वार तक लेकर जाती है मतलब समझ रहे हो कि वही गंदगी को साप करने का काम करता है अगर आपके बॉड़ी में फाइबर की कमी है तो ना तो आपके मल ठीक तरीके से साप होगा और ना ही आपको खाया पिया ठीक तरीके से लगेगा साथ ही साथ एक जरूरी नियम कि जादा तेल से बने चीजों को ना खाए इसकी अलाबा पैकेट बंद चीजों को भी परहेज करें ये पांच ऐसे स्टेप थे जिसे आपके बल तीस दिन के बल एक महीने फोलो कर लेते हो ना तो आप अपने आपको मानसीक और सार्रिक दोनों रूप से बदल लोगे अभी मुझे कमेंट करके ये बताओ कि अभी परजेंट टाइम में आपका वजन कितना है और आप अपने वजन को कितना तक बढ़ाना चाते हो और अगर आपको इस वीडियो से चरा सा भी हेल्प लिए हो थोड़ा सा भी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दीजेगा ताकि अगली वीडियो जब भी आए वो वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचें तो वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद